सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके हमारा चानेल को सब्सक्राइब कर लिजिए और उसके बाद बेल पे क्लिक कर दिजिए हमारा लाटेस वीडियो पहले पाने के लिए तेक्निकाल आनालिसिश की साथ मिने बना रहा हूं, लेकिन आप जब भी ये स्टॉक पे ट्रेट करने के लिए जाऊगे, आपको एक चीज हमेशा ध्यान पर रखना है मैंने के रूल का वीडियो का लिंक description section पे दिया है अगर आप वो रूल का वीडियो को नहीं देखे होगे तो पहले रूल का वीडियो को देख लिजिए और जिसी दिन ओर रूल का वीडियो के हिसाब से आपको trade करने के लिए signal मिलेगा चिप उसी दिन आप ये stock पे या Nifty और बैंक टिप्टी पे ट्रेड करोगे अगर कोई भी दिन कोई स्टॉक पे वीडियो के इंट्री नहीं आ रहा है तो आपको उसी दिनों स्टॉक पे ट्रेड नहीं करना है और आपको हमेशा और एक चीज ध्यान पे रखना है आपके क्यापिटल का 3% से ज्यादा रिस्क कभी मत लेना क्योंकि देखिए अगर आप ज्यादा पोजिशन लेके ट्रेड करते हो और आपका किसी भी दिन नुकसान होता है तो आपका वो 3-4 दिन का जितना प्रॉफिट रहता है वो सारे प्रॉफिट एक ही लॉस पे चला जाता है इसलिए प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करक दर पाएंगे तो चलिए दोस्तों वो सारे स्टॉक निप्टी और बैंट निप्टी का एंट्री टार्गेट और स्टॉप लॉस के बारे में जानते हैं पहला स्क्रिप्ट पे हमको हीरो मोटो को पर बाय करना है तो एक्विटर क्यास मार्केट पे 31300 पर बाय कर सकते हैं स स्टॉप लॉस 3125 रहेगा पहला टार्गेट 3175 और सेकेंड टार्गेट 3185 रहेगा तो चलिए दोस्तों अभी स्क्रिप्ट 2 के बारे में जानते हैं देखे स्क्रिप्ट 2 पे मैं आक्सिस प्यांक पे खरीदारी करने के लिए बोला है तो एक्विटर कैस मार्केट पे 628. बाइ करना है स्टॉप लॉस 25.5 रहेगा पहला टार्गेट 632 और सिकेंड टार्गेट 634.5 रहेगा जो motor प्सक्रिप्ट के बारे में जानते हैं और script 3 के अंदर में भारतिय अर्टेल को बाय करने के लिए बता है तो equity cash market पे 320 पे बाय करना है stop loss 317.5 रहेगा पहला target 323 और second target 325 रहेगा अगर आप भारतिय अर्टेल का future market पे बाय करना चाहते हैं तो 323 पे आप बाय कर सकते हैं stop loss 320.5 पहला target 326 और second target 328 रहेगा तो दोस्तों यह था third script के बारे analysis चाले अभी four script के बारे में जानते हैं देखे four script पे मैंने HDFC bank पे खरीदारी करने के लिए बताया है तो equity cash market पे 2149 पे हमको खरीदारी करना है stop loss रहेगा 2138 पहला target 2160 और second target 2169 रहेगा अगर आप HDFC bank का future market पे बाय करना चाहते हैं तो 2159 पे बाय क किजिए stop loss आपका 2148 रहेगा पहला target 2170 और second target 2179 रहेगा तो चली दोस्तों अभी script 5 के बारे में जानते हैं script 5 पे मैंने HDFC पे बाय करने के लिए बताया है तो equity cash market पे 2010 पे बाय करना है stop loss रहेगा 1096 पहला target 2025 और second target 2034 रहेगा अगर आप HDFC का future market पे बाय करना चाहते हैं तो 2019 2019 पे बाय किजिए stop loss 2005 पहला target 2034 और second target 2043 रहेगा दोस्तों इता 5 script के बारे में analysis और मैंने ये 500 script पे बाय करने के लिए बताया है तो चली दोस्तों अभी nifty और bank nifty future के बारे में जानते हैं nifty future पे हमको 10925 पे बाय करना है stop loss रहेगा 10925 पहला target 11025 और second target 11025 रहेगा तो चल दोस्तों अभी bank nifty future के बारे में जानते हैं bank nifty future पे हमको 37,500 पे buying करना है stop loss रहेगा 37,400 पहला target 37,600 और stop loss 37,700 रहेगा दोस्तों इता nifty bank nifty और 5 script के बारे में analysis चो आप proper rule फोलो करके और proper risk management के साथ काला आप trade कर सकते हैं अगर आप पहली बार मैरा वीडियो को देख रहे हो तो मैरा चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि मैंने रोजाना आपके लिए से वीडियो लेके आता रहता हूं फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों जाहिन बंदे मात्रम